अच्छा सुनो सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Saltiya BVC Kotabagh में। मैं आपका दोस्त Subhash Bhardwaj आपके लिए एक नई उपयोगी जानकारी लेकर एक बार फिर से उपस्थित हूँ। आपकी वीडियो स्क्रीन पर दिखाई देने वाला यह पौधा है बिच्छू घास का पौधा, जिसे अंग्रेजी में नेटल कहा जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम आर्टिका डाइओका है। यह बिच्छू घास उत्तराखंड और मध्य हिमालयी क्षेत्रों में पाई जाती है। उत्तराखंड में इसे कुमाऊनी भाषा में शिशूण और गढ़वाली भाषा में कंडाली बोला जाता है। इसमें छोटे छोटे कांटे होते हैं, जिन्हें अगर छू लिया जाए तो बिच्छू के काटने जैसा ही दर्द होता है, इसलिए इसे बिच्छू घास बोला जाता है। इसमें बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, इसलिए इसका उपयोग सब्जी इत्यादि स्वादिष्ट व्यंजनों को बनाने में किया जाता है। इसको हर्बल डिश के रूप में बोला जाता है। इसमें मुख्य रूप से protein, vitamin A, B, D, iron, calcium और मैंगनीज भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको बिच्छू घास के घरेलू उपयोग के बारे में बताता हूँ। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं अपने दर्शकों को कहना चाहूँगा कि दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारी आगे आने वाली वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको प्राप्त हो जाएँ। तो चलिए दोस्तों, आप बिच्छू घास के गुणकारी फ़ायदों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, बिच्छू घास बुखार और शारीरिक कमजोरी को दूर करने के लिए बहुत गुणकारी होती है। यह गठिया और मलेरिया की परेशानी के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। अब मैं आपको बिच्छू घास के सबसे फ़ायदेमंद उपयोग के बारे में बताने वाला हूँ। अगर शरीर के किसी अंग में सूजन हो या शरीर का कोई अंग सुन्न हो जाए तो वहाँ पर बिच्छू घास लगाने से बहुत ही आराम मिलता है। रिसर्च से यह साबित हो चुका है कि बिच्छू घास बुखार को ठीक करने के लिए पैरासीटामोल से 10 गुना ज़्यादा बेहतर होती है। बिच्छू घास आयरन से भरपूर होती है। बिच्छू घास में लाभदायक पोषक तत्वों की मात्रा भरपूर होने के कारण इसका उपयोग अब चाय पत्ती बनाने के लिए भी किया जाने लगा है। तो दोस्तों, यह थी हमारे चैनल की तरफ से आपके लिए बिच्छू घास के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ ही मैं आपका दोस्त Subhash Bhardwaj आपसे विदा लेना चाहूँगा। नमस्कार, धन्यवाद, राधे राधे।